शादी के बाद पति और पत्नी को साथ में रहना है, किसी और के साथ Extramarital Affair नहीं करने हैं, और अगर होता है तो क्या? It is a ground of divorce, जिसे हम कहते हैं adultery. ज़रा डिटेल में बात करते हैं। काफ़ी लोग के एप्रीहेंशन थे, काफ़ी लोग के मिसकंसेप्शंस थे, तो ज़रा इसी डाउट को हम क्लियर करेंगे, इसी भ्रम को ज़रा दूर करने की कोशिश करेंगे इस video में कि आखिर अगर पति और पत्नी का शादी के बाद किसी और के साथ में शारीरिक संबंध होता है तो उसका आपके तलाक के केस पे क्या फ़र्क पड़ेगा, क्या आप तलाक ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं, कानून में क्या प्रावधान है, इसके बारे में बात करेंगे। इसके पहले आपने शुरुआत की अशोक पांडे के साथ ऑनलाइन Legal Advice में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। कानून की जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और जानकारी है इस चैनल के माध्यम से आप तक हम पहुंचाते रहेंगे। जी हाँ, शुरू करते हैं अपने टॉपिक को और ग्राउंड ऑफ divorce को हम ज़रा डिस्कस करते हैं। It is a first ground of divorce. अगर हिंदू मैरिज एक्ट की हम बात करें जो कि 1955 का कानून है, तो धारा, धाराएं होती, बहुत सारी धाराएं।